हेलो दोस्तों, natural home beauty में आप लोगों का welcome है। तो आज मैं आप लोगों को देने वाली हूँ facepowder का रिव्यू। तो ये facepowder है White Tone Face Powder। तो अगर किसी आप पाउडर की तलाश में हैं, आप कोई facepowder यूज करना चाहते हैं और आपके समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा facepowder यूज करूं, कौन सा परफेक्ट होता है। जैसे facepowder सभी लोग कई प्रकार के यूज करते हैं, तो कुछ जैसे पाउंड्स हैं और बहुत सारे ब्रांड के facepowder हैं, तो कम्पैक्ट पाउडर हैं। तो मैं यहाँ आज आपको बता रही हूँ White Tone Face Powder के बारे में। अगर आप इसे यूज करोगे तो आपके फेस के लिए कैसा रहेगा, इसका इफेक्ट कैसा रहेगा। मैं कुछ भी आप लोग को बना के इसमें नहीं बताऊंगी, जो इसका प्रभाव है मैं बस वही आप लोग को आज इस वीडियो में शेयर करना चाहूँगी कि ये facepowder अगर आप लेना चाहते हो तो आपके लिए कैसा रहेगा, आपकी स्किन के लिए कैसा रहेगा। तो वही मैं आप लोग को बता रही हूँ, क्योंकि इसे मैं लगभग डेढ़ साल से यूज कर रही हूँ। तो आपको यही आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि ये facepowder अगर आप भी जो है यूज करोगे तो आपके लिए कैसा रहेगा। और जो है दोस्तों, अगर आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़, और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ मैं आज ये White Tone Face Powder के बारे में बता रही हूँ। तो White Tone Face Powder ये इस तरह की पैकेजिंग में आपको मिलेगा। ये facepowder आपको दो, इसकी जो साइज़ है ये आपको डिफरेंट डिफरेंट में मिलेंगे। आपको इससे भी छोटा साइज़ मिलेगा, इससे इतना बड़ा भी मिलेगा और इससे बड़ा भी मिलेगा। आपको ये कई प्रकार के साइज़ में मिलेगा। तो ये साइज़ के ऊपर जो है ना जाइए, क्योंकि ये साइज़ जो है मीडियम वाला है, इससे बड़ा भी रहता है, इससे छोटा भी रहता है। तो इस facepowder को हमें कैसे यूज करना है, किस ये कितने रेंज में आता है, मैं सब इस वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगी। तो पहली बात मैं ये आप लोग से बताना चाहती हूँ कि कोई भी प्रोडक्ट अगर आप यूज करते हो तो उसका ब्रांड ज़रूर देखें और ब्रांड के साथ साथ एक्सपायरी डेट भी देखें। तो आप इसको देख लें कि इसका एक्सपायरी डेट कब तक है। तो इसका एक्सपायरी डेट मैं आप लोग को बता रही हूँ। इस facepowder का एक्सपायरी डेट जो है 2022 तक है, 2020 से स्टार्ट है ये और उसके बाद 22 तक है। तो एक्सपायरी डेट देखना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये facepowder जो है अगर आप इसे लोगे तो कम से कम आपका, अगर आप अकेले यूज कर रहे हो तो भी आपका ये facepowder कम से कम 5-6 महीने ये चल जाएगा, क्योंकि फेस पे लगाने के लिए इसे जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस थोड़ा सा ही आप facepowder इसका यूज करोगे तो आपकी पूरी स्किन पर ब्लेंड हो जाएगी अच्छे से और बहुत ही अच्छा कवरेज देता है ये facepowder. तो मैं आप लोग को एक बार दिखा देती हूँ। तो ये facepowder बिल्कुल वाइट कलर का है, जैसा कि सभी नॉर्मली पाउडर होते हैं वैसे ही ये भी ये भी है। इसका कोई कलर नहीं डिफरेंट है, ये भी जो है वाइट ही कलर का है। इसे लगाने के बाद जो है आपके जैसे facepowder सभी लोग लगाते हैं कई प्रकार के ब्रांड, लेकिन इस ब्रांड के बारे में मैं बता रही हूँ कि इसको आप यूज करोगे तो आपकी स्किन पर ऐसा नहीं लगेगा कि आपने अलग से कुछ लगाया है, बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और बहुत ही अच्छा निखार लाता है ये पाउडर।
और ये लॉन्ग लास्टिंग है, काफ़ी टाइम तक चलता भी है। आप इसे लगा लोगे तो। और इसे आप जो है समर के सीज़न में तो लगाएं ही, आप विंटर के सीज़न में भी लगा सकते हैं। जैसे कोई मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाते हो तो चेहरा काफ़ी ऑयली ऑयली लगता है। मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाने के पाँच मिनट बाद आप इस facepowder का थोड़ा सा अपने फेस पर अप्लाई कर लेंगे तो आपके फेस पर बिल्कुल चमक सी आ जाएगी। जैसे कि मैं अभी भी मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाने के बाद इस facepowder का यूज किया है, तो मैं आप लोग को हाथ पे ही लगा के दिखा दे रही हूँ। तो आप बिल्कुल थोड़ा सा लीजिए और पूरे फेस पे इस तरह लगा लेंगे। और अगर आपको ज़्यादा दिखता है तो आप किसी जो है हैंकी से या आप ब्रश की मदद से उसे ज़्यादा जहाँ पर facepowder लगा हुआ है आप उसे जो है झाड़ सकते हैं और वो बराबर हो जाएगा। तो इस तरह आप लगा लोगे तो बिल्कुल इसका नेचुरली प्रभाव होता है, बिल्कुल अलग से दिखता नहीं है। तो ये facepowder खासकर उन स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा है जिसका स्किन फेयर होता है, उस पर अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। लेकिन जिसकी स्किन थोड़ा डार्क है उस पर थोड़ा दिखता है। जो असलियत है इसकी मैं वही बता रही हूँ आप लोग से। मैं कुछ भी इसमें ऐसा नहीं बताऊंगी कि हाँ ये अच्छा ही है सब स्किन के लिए, लेकिन ये अगर फेयर स्किन है आपकी तो उसमें उसके लिए काफ़ी अच्छा पाउडर है। अगर आप लेना चाहते हो तो आप इसे ले सकते हो। आपको हर जगह ये मिल सकता है, नॉर्मली आपको मार्केट में मिल सकता है, ऑनलाइन भी मिल सकता है। आप जहाँ से भी परचेस करना चाहते हो आप जो है इसे परचेस कर सकते हो। सो ये जो पाउडर है फेयर स्किन के लिए तो बहुत ही बेटर पाउडर है। मतलब इसे लगाने के बाद ऐसा नहीं लगता कि आपने अलग से पाउडर लगाया है, बिल्कुल ब्लेंड हो जाता है और काफ़ी टाइम तक चलता भी है। और इसमें कोई ऐसा कोई चीज़ भी नहीं इसमें मिक्स है कि जो आपकी स्किन को साइड इफ़ेक्ट करे, पैराबीन वगैरह इसमें कुछ भी नहीं है। हाँ, इसमें जो है परफ्यूम है, बस बहुत ज़्यादा परफ्यूम भी नहीं है, बहुत हल्का परफ्यूम है जो कि बहुत ही अच्छी सी स्मेल करती है। बहुत ज़्यादा इसका इस, इसमें परफ्यूम नहीं है, नॉर्मली है। और इसमें कोई ऐसा जो है प्रोडक्ट नहीं मिलाया गया है जो आपकी स्किन के लिए नुकसानदेह हो। तो इस पाउडर को आप यूज कर सकते हो बेहिचक, बहुत ही अच्छा पाउडर है। अगर आप जैसे आपकी स्किन डार्क है तो उसके लिए थोड़ा जो है दिक्कत आ सकती है, क्योंकि ऊपर से कोई भी पाउडर हो अगर डार्क स्किन वाले होते हैं तो उनके लिए जो है ऊपर से दिखने लगता है पाउडर। तो उन लोगों के लिए मैं बता रही हूँ कि कैसे यूज करना है। वो लोग जो है आप नॉर्मली हाथ में लेकर ना यूज करें, बल्कि जो है पाउडर लगाने का जो ब्रश आता है उसमें थोड़ा सा लेके एक्स्ट्रा जो पाउडर है उसको झाड़ के फिर ब्रश से अप्लाई करें तो हल्का हल्का लगेगा और ऊपर से दिखने में भी नहीं लगेगा कि आपने पाउडर लगाया है। तो इस तरह आप इसको यूज कर सकते हो। तो इस तरह मैं आप लोग को इस व्हाइट टोन पाउडर के बारे में ये रिव्यू दिया है। तो आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और फ्रेंड दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई ब्यूटी टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।